Hello everyone, welcome back to my YouTube channel SAINI LEARNING CLASSES। मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेकंड स्ट्रेटजी फॉर स्ट्रेन इम्प्रूवमेंट, जो है हमारी रिकम्बिनेशन। ठीक है, उसके बाद हमारी एक और बच जाती है जो आ, ये आपकी रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। अगर आज हमें टाइम मिला तो आज कंप्लीट कर लेंगे, वरना नेक्स्ट वीडियो में इसको कंप्लीट कर देंगे। तो सबसे पहले आपका रिकम्बिनेशन। देखो रिकम्बिनेशन का मतलब ही क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ जीन्स। ठीक है, इसमें क्या होता है कि न्यू जीन का फॉर्मेशन होता है by combining the genes from different strain. Okay, it is use to bring desirable allele present in two or more strain into a single strain. इसके अंदर क्या होता है, जो डिजायरेबल एलील्स होते हैं अलग स्ट्रेन से, यानी कि एक या एक से ज़्यादा स्ट्रेन से हम क्या करते हैं, डिज़ायरेबल एलील्स को लेते हैं और एक सिंगल स्ट्रेन के अंदर ट्रांसफ़र कर देते हैं, इंक्रीज़ करने के लिए प्रोडक्ट को, यील्ड को और उसकी क्वांटिटी को, और जनरेट करने के लिए न्यू प्रोडक्ट। तो हम क्या करते हैं, रिकॉम्बिनेशन का यूज़ करते हैं। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, तीन तरह के आते हैं आपका। पहला है आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, इसके अंदर आता है आपका कॉन्जुगेशन, जो कि मीडिएटेड होता है by sex factor, occurs in many bacteria actinomycetes including Streptomyces, और प्रोड्यूस करता है new combination of existing alleles को। सेकंड आता है आपका पैरासेक्सुअल साइकिल, जो ये रेयर फॉर्म होती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, जो मेनली कुछ फंजाई में पाई जाती है। इसके अंदर क्या होता है, in parasexual recombination nuclei in hyphae from two different strain fuse. जो न्यूक्लियाई है, दो दो स्ट्रेन का जो न्यूक्लियाई है वो क्या होता है, फ्यूज़ होता है। ठीक है, तो न्यूक्लियर का क्या होता है, फ्यूज़न होता है। इसको हम न्यूक्लियर के फ्यूज़न को हम एक टर्म और बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हेट्रोकैरियोसिस। क्या बोलते हैं, हेट्रोकैरियोसिस। ये आपसे क्वेश्चन वन मार्क में पूछा जा सकता है एग्जाम्स के अंदर। ठीक है, अब इसके अंदर जो मेन इंपॉर्टेंट जो फंजाई है वो कौन कौन सी फंजाई जो पैरासेक्सुअल साइकिल्स में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, वो आपकी पेनिसिलियम, क्राइसोजीनम एंड एस्परजिलस नाइगर। ठीक है, इस इनके अंदर कोई भी सेक्सुअल साइकिल नहीं होती है, तो ये पैरासेक्सुअल साइकिल के थ्रू क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं। ठीक है, it has been use to select organism with higher yield of various industrial product. ये जो ऑर्गेनिज्म है ये सेलेक्ट किए गए हैं, क्यों? क्योंकि इनके अंदर क्या है, वेरियस इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट की यील्ड को ये बढ़ाते हैं। ठीक है, जैसे कि आपका पेनिसिलिन की yield, citric acid, gluconic acid. ठीक है, अभी जो पैरासेक्सुअलिटी है वो बहुत ज़्यादा वाइडली सक्सेसफुल तो नहीं है, क्योंकि जो जो डिप्लॉइड पेरेंट होते हैं उनकी जो यील्ड है वो हमेशा ज़रूरी नहीं है कि वो उतनी ही ज़्यादा रहे। ठीक है, वो रिवर्ट होकर के लोअर यील्ड में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो ये ज़्यादा सक्सेसफुल तो नहीं है, लेकिन अगर हमें दो फंजाई के बीच में उनको फ्यूज़ करना है तो हम किसका यूज़ करते हैं? पैरासेक्सुअल साइकिल का यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है, जो दोनों फंजाई उनका न्यूक्लियस जो है, न्यूक्लियाई जो है वो फ्यूज़ करता है और उसी न्यूक्लियाई के थ्रू हम क्या करते हैं, प्रोडक्शन को इंक्रीज़ कराते हैं। नेक्स्ट आता है आपका प्रोटोप्लास्ट फ्यूज़न। अभी जो प्रोटोप्लास्ट फ्यूज़न है इसका मतलब क्या है, प्रोटोप्लास्ट जो है वो फ्यूज़ हो रहा है, जो साइटोप्लाज्मिक आपका जो साइटोप्लास्ट के अंदर जो भी मैटर है वो क्या हो रहा है आपका फ्यूज़ हो रहा है, ठीक है, यानी कि प्रोटोप्लास्ट आपका फ्यूज़ हो रहा है। Protoplast are formed from bacteria, fungi, yeast and actinomycetes when dividing cells are caused to lose their cell wall. अब इसमें क्या होता है, जो सेल वॉल है वो लूज हो जाती है, यानी कि वो हट जाती है। इसके अंदर जो एंजाइम काम करता है वो आपका लाइसोजाइम। लाइसोजाइम से भी बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लाइसोजाइम एंजाइम जो है वो कहाँ पाया जाता है, वो सलाइवा और टीयर्स के अंदर पाया जाता है। और ये किस, किस क्या करता है, ये कैपेबल होता है ब्रेक करने के लिए सेल वॉल को। बीटा जो वन फोर बॉन्ड होते हैं उनको क्या करता है सेल वॉल के वो ब्रेक डाउन कर देता है, ठीक है। जैसे ही ये सेल वॉल हटेगी तो जो उनका प्रोटोप्लास्ट है वो क्या करता है, फ्यूज़ करता है। जैसे कि आपने कॉन्जुगेशन में भी देखा होगा, दो सेल्स जो होती है वो आपस में मिलती है और उनका जो साइटोप्लाज्मिक मैटर है उसके अंदर जितना भी जेनेटिक मैटर है वो सब क्या हो जाता है आपका फ्यूज़ हो जाता है, तो प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन होता है, ठीक है। This technique involves the formation of stable protoplast. अब ये जो टेक्निक है वो इन्वॉल्व करती है फॉर्मेशन ऑफ स्टेबल प्रोटोप्लास्ट को, fusion of protoplast and subsequent regeneration of viable cells from protoplast. अब इस फ्यूजन के लिए, फ्यूजन फ्रॉम मिक्स्ड पॉपुलेशन के लिए आपको क्या चाहिए होता है, पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल। क्या चाहिए होता है, पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल आपको किस लिए चाहिए, फ्यूजन के लिए, किस में, प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन के लिए, ठीक है। उसकी स्टेबिलिटी को, उसको एनहांस करने के लिए हम क्या करते हैं, पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल का यूज़ करते हैं। Protoplast fusion has been successfully done with Bacillus subtilis, Bacillus megaterium and among several species of Streptomyces और फंजाई, ठीक है। एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दिए ही हुए हैं। This method has great industrial potential and experimentally has been used to achieve higher yield of antibiotic through fusion with protoplast from different fungi. इसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, जितना भी इंडस्ट्रियल का जो प्रोडक्ट है, ठीक है, यानी कि यील्ड है जो एंटीबायोटिक की, उसको बढ़ा सकते हैं by fusing the protoplast of different fungi, ठीक है। और इसके basically these are the three methods which we used in the recombination. First था आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेकंड था पैरासेक्सुअल, थर्ड वन था प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन, ठीक है। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा रिकम्बिनेशन। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। ये थोड़ा लंबा टॉपिक है तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। If you like it you can like and subscribe to my channel.